यूक्रेन में फंसे भारतीयों को सुरक्षित घर लौटाने की सरकार की मुहिम जारी है और इसी कड़ी में Jammu के सैंतीस स्टूडेंट्स सुरक्षित घर लौट आए हैं और 21 अन्य ट्रांजिट में हैं, जबकि दो अभी भी यूक्रेन में ही हैं। Jammu Kashmir प्रदेश के कुल 148 विद्यार्थी यूक्रेन में थे और ऑपरेशन गंगा के तहत छात्र छात्राओं को स्वदेश लाया जा रहा है। प्रदेश सरकार की ओर से दिल्ली में हेल्प डेस्क स्थापित किया गया है। यूक्रेन से लौटने वाले विद्यार्थियों के रहने और खाने पीने का प्रबंध जेके हाउस में किया गया है। सरकार की ओर से इन्हें अपने घर तक लौटने के लिए हवाई टिकट मुहैया करवाई जा रही है। Jammu जिले में यूक्रेन से लौटे विद्यार्थी अपने परिवार से मिलकर खुश हैं, तो वहीं अपने अन्य साथियों की सुरक्षा को लेकर चिंतित भी हैं। उनका कहना है कि अभी भी बड़ी संख्या में विद्यार्थी यूक्रेन के विभिन्न हिस्सों में फंसे हुए हैं और वे मदद का इंतजार कर रहे हैं। इसी बीच सरकार द्वारा हर संभव प्रयास किए जा रहे हैं ताकि देश का हर एक नागरिक सकुशल अपने घर लौट आए। और प्रदेश सरकार ने भी सहायता के लिए दिल्ली में चौबीसों घंटे हेल्पलाइन स्थापित की है।